आप सभी को जय यीशु की peters.com24 चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप भी yeshu masih की कहानी सुनना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आज के इस वीडियो में हम रूथ और नाओमी की प्रेरणादायक कहानी के बारे में विस्तृत जानकारी देने वाले हैं।
रूथ के पीठ पर सूरज की तेज किरणें पड़ रही थीं जब वह जौ इकट्ठा करने के लिए झुकी। वह अपनी सास नाओमी के साथ बेथलेहेम की लंबी यात्रा करके आई थी। दोनों ने दुहक सहा था। अब एक नए देश में विधवा और अजनबी वे एक दूसरे पर निर्भर थे। रूथ ने पहले कभी खेतों में काम नहीं किया था। उसकी पीठ में दर्द था और उसके हाथों में छाले पड़ गए थे, लेकिन वह खुद के और नाओमी के लिए गुजारा करने के लिए दृढ़ थी। वह उम्मीद नहीं छोड़ेगी। जैसे जैसे दिन ढलता गया, रूथ का हौसला नहीं टूटा। उसने अपना घर और अपना अतीत पीछे छोड़ दिया था। अब उसने इस नए अध्याय को साहस और अनुग्रह के साथ अपनाया। शाम को सूरज से राहत मिली। रूथ जौ का एक छोटा सा गट्ठर लेकर नाओमी के पास लौटी। यह बहुत कुछ नहीं था, लेकिन यह एक शुरुआत थी। साथ मिलकर वे जीवित रहने का रास्ता खोज लेंगे। नाओमी ने रूथ को गले लगाया। उसकी आंखें आंसुओं से भर गईं। वह रूथ को उसके लोगों और उसकी भूमि को छोड़ने के लिए हिचकिचा रही थी, पर रूथ की वफादारी और प्यार की कोई सीमा नहीं थी। एक साधारण भोजन के दौरान उन्होंने अपने दिन की कहानियां साझा कीं। नाओमी ने अपने रिश्तेदार बोअज की दयालुता के बारे में बताया, जिसके खेतों में रूथ काम करती थी। उनके दिलों में उम्मीद की किरण जागी। शायद चीजें ठीक हो जाएंगी। अगली सुबह रूथ खेतों में लौट आई। उसने मन लगाकर काम किया। उसके विचार नाओमी और उनके भविष्य पर थे। जैसे ही वह काम कर रही थी, उसकी नजर एक दयालु और उदार व्यक्ति बोअज पर पड़ी। बोअज रूथ की शांत शक्ति और अपने परिवार के प्रति समर्पण से आकर्षित था। उसने अपने कार्यकर्ताओं को उसके साथ सम्मान से पेश आने और इकट्ठा करने के लिए उसके लिए अतिरिक्त जौ छोड़ने का निर्देश दिया। बोअज की उदारता से रूथ प्रभावित हुई। उसने दयालुता के लिए उसकी प्रतिष्ठा के बारे में सुना था, लेकिन इसे प्रत्यक्ष रूप से अनुभव करने से उसे नई आशा मिली। शायद इस नई भूमि में जितना उसने सपने में भी सोचा था, उससे कहीं अधिक आशा थी। बोअज खेतों में रूथ पर नजर रखता रहा। वह उसकी कार्यनीति और उसकी सौम्य आत्मा की प्रशंसा करता था। वह अक्सर रुकता और उससे बात करता, उसकी यात्रा और नाओमी के लिए उसके प्यार के बारे में जानता। रूथ बदले में बोअज की दया और ज्ञान के प्रति आकर्षित हुई। उसने उसके साथ सम्मान और गरिमा के साथ व्यवहार किया, कुछ ऐसा जो उसने एक नई भूमि में एक विदेशी के रूप में हमेशा अनुभव नहीं किया था। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदलते गए, उनके बीच एक बंधन बनने लगा। उन्होंने अपने जीवन की चुनौतियों के बीच एक दूसरे की संगति, कहानियों और हंसी को साझा करते हुए सांत्वना पाई।
एक शाम नाओमी ने रूथ में एक बदलाव देखा। उसकी आंखों में एक रोशनी थी, एक नई उम्मीद जिसने बूढ़ी औरत के दिल को गर्म कर दिया। जब उसने पूछताछ की तो रूथ ने उसे बोअज की दया और उनकी बढ़ती दोस्ती के बारे में बताया। नाओमी ने ध्यान से सुना, उसके मन में एक योजना बन रही थी। वह ग्लीनिंग के प्राचीन रिवाज के बारे में जानती थी, जो एक रिश्तेदार को मृतक रिश्तेदार की भूमि और परिवार को छुड़ाने की अनुमति देता था। घबराहट और उत्तेजना के मिश्रण के साथ नाओमी ने अपनी योजना रूथ के साथ साझा की। यह एक साहसिक कदम था, लेकिन एक ऐसा कदम जो उनके भविष्य को सुरक्षित कर सकता था और उनके प्रियजनों की स्मृति का सम्मान कर सकता था। रूथ ने नाओमी की योजना को ध्यान से सुना। यह एक साहसी अनुरोध था, जिसके लिए बोअज और उनके जीवन के लिए भगवान की योजना पर बहुत भरोसा करना पड़ता था। लेकिन रूथ हमेशा अपने परिवार और अपनी मान्यताओं के प्रति वफादार रही थी। उस रात रूथ ने नाओमी के निर्देशों का पालन किया। वह खलिहान में गई जहां बोअज देर से काम कर रहा था और अपने समय के रीति रिवाजों का पालन करते हुए अपनी उपस्थिति उसे बताई। बोअज की प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा में उसका दिल उसकी छाती में धड़क रहा था। यह एक महत्वपूर्ण क्षण था जो उनके भाग्य का फैसला करेगा। फिर भी उसके भीतर शांति की एक शांत भावना प्रबल हुई। उसने वही किया जो सही था, अपने परिवार की रक्षा के लिए क्या करना चाहिए था। बोअज की मुक्ति। बोअज अपने पैरों में रूथ को पाकर चौंक गया। उसने ध्यान से सुना। जब उसने अपने उद्देश्य को समझाया, उसके शब्द प्राचीन रीति रिवाजों को प्रतिध्वनित करते थे जो परिवार को सम्मानित करते थे और कमजोर लोगों के लिए प्रदान करते थे। बोअज सत्यनिष्ठा और करुणा के व्यक्ति थे। वह नाओमी के प्रति रूथ की भक्ति और इस तरह का साहसिक कदम उठाने की उसकी इच्छा से प्रभावित हुआ था। वह उनसे अपेक्षित सब कुछ करने के लिए तैयार हो गया, भूमि को छुड़ाने और उनका कुटुंब मुक्तिदाता बनने के लिए। बोअज के वादा करते ही रूथ पर से राहत मिल गई। उसके शब्द आशा की किरण थे, एक उज्जवल भविष्य का वादा। उनकी कहानी, जो कभी नुकसान और अनिश्चितता में डूबी हुई थी, एक अप्रत्याशित मोड़ ले रही थी। एक परिवार फिर से मिला। बोअज के फैसले की खबर जल्दी ही फैल गई। निपटाने के लिए कानूनी मामले थे, लेकिन बोअज ने उन्हें अनुग्रह और दृढ़ संकल्प के साथ संभाला। जल्द ही उन्होंने और रूत ने शादी कर ली। उनका मिलन उनके प्यार, विश्वास और परिवार के प्रति प्रतिबद्धता का एक प्रमाण था। नाओमी उनकी खुशी पर आनंदित हुई। उसका हृदय जो कभी शोक से भरा था, अब कृतज्ञता से भर गया था। उसने प्रेम, वफादारी और ईश्वर की अटूट निष्ठा की शक्ति को प्रत्यक्ष रूप से देखा था। उनका घर, जो कभी दुख से भरा था, अब हंसी से गूंज रहा था। रूत और बोअज ने एक बेटे ओबेद का स्वागत किया, जो राजा दाऊद का दादा बनेगा। उनका वंश, जो कभी नुकसान की धमकी देता था, फलता फूलता रहा।
प्रेम और वफादारी की विरासत। रूथ की कहानी प्रेम, वफादारी और मोचन की एक कालातीत कहानी है। रूथ की यात्रा एक विदेशी भूमि से अपनेपन की जगह तक साहस, दया और अटूट विश्वास की शक्ति को प्रदर्शित करती है। उसकी कहानी हमें याद दिलाती है कि विपत्ति के समय में भी आशा खिल सकती है। यह परिवार के महत्व पर प्रकाश डालता है, न केवल रक्त से बल्कि पसंद से, और करुणा और उदारता के गहन प्रभाव को दर्शाता है। अपने कार्यों के माध्यम से रूथ कड़ी मेहनत, विनम्रता और अटूट समर्पण के गुणों को मूर्त रूप देती है। वह हमें सिखाती है कि सच्ची ताकत शक्ति या संपत्ति में नहीं, बल्कि उग्र प्रेम करने और चुनौतियों का सामना अनुग्रह और दृढ़ संकल्प के साथ करने के साहस में निहित है। रूथ के स्थायी पाठ। रूथ की विरासत धर्म ग्रंथों के पन्नों से कहीं आगे तक फैली हुई है। उसकी कहानी सभी उम्र और पृष्ठभूमि के लोगों को प्रेरित करती रहती है। हमें याद दिलाती है कि सबसे अंधेरे समय में भी अप्रत्याशित स्थानों से आशा का उदय हो सकता है। उसकी यात्रा हमें नई शुरुआत को अपनाने, अज्ञात का सामना साहस और खुले दिल से करने के महत्व को सिखाती है। ये हमें याद दिलाता है कि दया और करुणा जीवन को बदल सकती है, आशा की लहरें पैदा कर सकती हैं जो एक ही कृत्य से कहीं आगे तक फैली हुई हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि रूथ की कहानी हमें याद दिलाती है कि हम अपने संघर्षों में अकेले नहीं हैं। समुदाय में ताकत है एक दूसरे का समर्थन करने में और यह मानने में कि जब सब कुछ खो गया लगता है तो एक उज्जवल भविष्य उन लोगों का इंतजार करता है जो आशा को थामे रहते हैं और आगे आने वाली संभावनाओं के लिए खुले रहते हैं।
तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल में नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें।